Best Laptop in 2021 तो यार अगर 2021 में Best Laptop लेना चाहे तो ये वीडियो श्पेशली आपके लिए तो स्टार्ट करते हैं बात करते हैं No.5 की No.5 की बात करो No.5 पर यार मैंने रखा HP 14 को अगर इस Laptop की बात करूँ सबसे पहले यार मुझे बहुत ऐसे बंदे मैसेज करते हैं जिनको HP का ही Laptop चाहिए होता है जिनको Dell का ही Laptop चाहिए होता है अगर आप भी उनमें से आता हो भी अगर आपको भी Dell का laptop चाहिए जा HP का ही laptop चाहिए आपके लिए बहुत अगड़ा laptop होने बाला है बात करते हैं इसके specification की तो सबसे पहले ये दो colors में देखने को मिलता है silver color and black color में black color में ज़्यादा suit करता है and आपको display quality की बात करता है and आपक इसका प्राइस थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा अगर आपने 11 इन्गरेशन की और जाने उसका प्राइस थोड़ा से increase हो जाएगा ठीक है storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाती है अपको 16GB अपको 256GB SSD देखने को मिल जाती जो की plus point आ जाता है graphic card की बात करूं आपको 1019 वर्जन बैंटरी की बात करूं आपको 7 hours का बैंटरी बैकप पर वाइड कर देता है प्राइस की बातों को 40500 के budget में HP 14 देखने को मिल जाएगा तो यह मैंने आपको बता दी है HP 14 के तो plus मैं आपको कहा देना जाता हूं अगर आपको buying लिंक चाहिए मैंने description box में दिये हू 14 को अगर इस laptop की बात करूं सबसे पहले यार यह 2020 में बहुत भी किया बहुत लोगों ने पसंद किया बिकर इसकी build quality इसकी display की quality उसके बाद इसका touchpad एंड trackpad भी बहुत ज़्यादा सही है अगर आप data interest करते हो जाए आपका को office के related काम ऐसा है कि आपको ज़्यादा ही loaded file पे क classification की बात करूं डिस्प्ले से स्टार्ट करते है ठीक है आपको 14 इच फुल एच्टी प्लस डिस्प्ले मिल जाती जो कि anti-glate display पुरसासर की बात करूं इसमें आपको i5 10th generation के साथ मिलता है storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाती प्लस आपको 512GB SSD दीखने को मिल जाती ग्राफि आपको 10 hours का battery backup प्रवाइड कर देता प्लस आपको 65 वाड का fast charger मिल जाता प्राइस की बात करूं इसका प्राइस आपको 41,000 के budget में MI notebook forwarding देखने को मिल जाएगी तो यहर main specification में आपको बता दिये MI notebook forwarding के अभी मैं इसके plus point की भी बात करता हूँ अभी मैं इसके minus point की भी बात क सबसे पहले इसका जो battery backup है आपको बहुत तगड़ा मिल जाता आपको 10 hours का battery backup प्रवाइड कर देता यह laptop जो कि किसी और laptop में आपको नहीं देखने को मिलेगा प्लस इसकी display quality भी बहुत तगड़ी मिल जाती है इस comparison किया है मैं जो भी आपको laptop बता रहा हूँ उसके बाद हम इ यह देखने को मिलता है कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते हैं लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता 12GB तक भी नहीं मिलता so that's why इसको मैंने no.4 पर रखा और कोई भी reason नहीं है अगर इसका जो RAM है expandable करने का option मिलता तो यार मैं इसको no.1 पर या no.2 पर ही रखने वाला था because laptop पूरा ल होने वाला है आपको 37,000 के budget में यह laptop देखने को मिल जाता है so that's why मैंने इसको no.3 पर रखा because budget बहुत सही है उसके साथ साथ specification बहुत तगड़े मिल जाते है प्लस इसके साथ आपको Lenovo bag भी देखने को मिल जाता है जो कि laptop bag है अगर उसके में budget करूं वह आपको 2000 के budget में देखन को मिल जाते है तो यह laptop का price और भी कम हो सकता है यह आप पर है आप offer को लेते हो के नहीं लेते है ठीक है अगर आप offer को ले लेते हो आपको five percent जो है मतलो five thousand का discount देखने को मिल जागा जो कि आपके लिए सच में plus point आ जाता है अब भी बात करते है इसके main specification की मैं आपको बता दे आपको 16 refresh rate ही देखने को मिलेगी processor की बातों को i3 देखने को मिलेगा आप 10th generation की और भी जा सकतो आपको 11th generation की और भी जा सकतो आप देख लेना जो भी आपको प्रसाइसर चाहिए आप जा सकतो लेकिन 11th generation latest processor है अगर आप उसके चल जाते हो आपके लिए ही good deal होने वाली है storage क की बात करूँ आपको 8GB RAM मैं जाते है प्लस आपको अपको 12GB तक प्लस आपको 256GB SSD देखने को मिलेगी graphic card की बात करूँ आपको इंटीग्राटिव ग्राफिक कार में जाता अप्रेश इस तन की बातों को window 10 मिल जाते है प्लस आपको MS Office देखने को मिलेगा 2019 वर्जन बैंटरी की बात करूँ आपको 7 hours का बैटरी बैकप प्रवाइड कर देता है प्राइस की बात करूँ मैंने आपको पहले भी बता दिया कि आपको 37000 के बज़िद में Lenovo IdeaPad Slim 3i देखने को मिल जाएगा तो मैंने आपको बता दिया Lenovo laptop के तो यार अगर आपका बज़िद कम है कम आपके लिए आगे बात करते हैं नमबर टू की बात करूं नमबर टू पर यार मैंने रखिया असूस वीवबुक अल्ट्रा फिफ्टीन को गर इस laptop की बात करूं सबसे पहले इसके कलर वगरा बहुत प्यार यार प्लस यार स्लिम और स्टालिस डिजाइन आपको देखने को मिल जाता है मैं आपको दिल से रिकुमेंड करना जाता हूँ अगर आपने अभी तक नहीं चागूर गया था असूस वीवबुक अल्ट्रा फिफ्टीन को एक बार आप इसको चागूर जरूर करना एंड यह 2020 मॉडल है तो आप देख लेना लिंक मैंने प्रवाइड किया डिस्प्ले की बात करूँ आपको 15.6 इंच फुल एच्टी प्लेश्टी प्लेश्प्ले मिल जादे जो की 16 रिफ्रेश्ट के साथ आती है पूर साथ सार की बात करूँ आपको आई थ्री 11 जुरेशन के साथ मेलेगा स्टोरेज की बातों को 8GB RAM मिल जाती है अपर ग्रेड आ असूस विवबुक अल्टरा फिफ्टिंग देखने को मिल जाएगी तो यहर में स्पैसिफिकेशन में आपको बता दिये असूस विवबुक अल्टरा फिफ्टिंग के भी लैप्टव बहुत ज्यादा से है आपके लिए बहुत तगड़ी लैप्टव जो होने वाली आपक जाते हो को हैएवी सॉफ्टियर यूज करना जाते हो करना जाते और आप ग्राफिक डिजार्निग करना जाते हो च00 कोदिंग करना जाते हो और व tutmost UP में और आप बसाइस यो स्यूश केитесьgent आरे खे आपको 512 GB SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार की बात करूं आपको नवीडिया जीफो MX350 देखने को मिल जाता है जो कि 2 GB के साथ आता है और प्रेडिस देखने को बात करूं आपको एट हावर्स का देखने को मिल जांगे अब भी बात करते हैं अगर आपको कई फारीफ ःजन हो जाता है इस बज़ उसकता है अगर आपका पटरिस वएंग। नहीं जा सकता है तो अक्षूस वेच ऐसकती अँट्र-षफेव.ट्र fift अपको लिए लेग surprise पाघ़ सुन आप लोब्ली कर सकते हो लेकिन मैं आपको gaming नहीं क्या रहा जो graphic card आपको इतना तगड़ा नहीं मिलता है इतना भी आपको तगड़ा नहीं मिलता मतलब आपको high 5 चाहिए अगर आपने गेमिंग करने कर 2GB graphic card तो मेनिमम होना ही चाहिए ना इसी नहीं कर तो यार अभी मेरी वीडियो येहहीं पर हो जाती 50 अच्छी लगी टेम कना अग्यां को मेंटे करते देना दोस्तों सब्सक्तों पर देना स्वाइब और में निए के दो बद गया है, वीडियो कर रहा हूं, तो नीद भी आ रही है, तो उसो डैस वाय से हो जाता है, तो उस चीज को एकनोर कर दो न, तो भी मिलते हैं, नाक्स वीडियो मैंने वीडियो के साथ, थेंक्यी ब्रो,